राजस्थान प्रदेश के सभी विद्यार्थियों का साहित्य क्लासेज चैनल में हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। प्रिय विद्यार्थियों, आज अकस्मात ही आपके लिए ये छोटा सा वीडियो इसलिए बनाना पड़ रहा है कि आज जब सुबह माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की साइट को चेक किया गया, तब उसमें थोड़ा सा आपकी परीक्षा से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना उसमें दिखाई दी और ये सूचना बहुत ही महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा आप ध्यान से सुने। परीक्षा का जो पैटर्न है, अर्थात पेपर का जो पैटर्न है, पहले आपके जो मॉडल पेपर जारी किए गए थे उनमें से कुछ विषयों के पैटर्न बदले गए हैं, थोड़ा सा आंशिक परिवर्तन हुआ है, तो उस पर हमें चर्चा करनी है किस प्रकार का पेपर है वो अब आएगा। पेपर में थोड़ा जैसे हम हिंदी अनिवार्य को ही लें तो हिंदी अनिवार्य का मॉडल पेपर जो है, या यूं कहें कि परीक्षा का जो पैटर्न है, प्रश्न पत्र का जो पैटर्न है, वो एक बार फिर अपडेट किया गया है और उस अपडेशन में क्या-क्या परिवर्तन किए गए हैं, प्रश्नों की संख्या कितनी रही है, उन प्रश्नों का अंक भार किस प्रकार रखा गया है, कौन सी पुस्तक में से कितने प्रश्न आने हैं और किस पार्ट में से कितने अंक का प्रश्न आना है, ये सभी आज हम चर्चा करेंगे इवनिंग क्लासेज में। जब हमारी शाम को कक्षा होगी उस कक्षा में हम अवश्य ही चर्चा करेंगे। तो आपसे मैं ये बताने के लिए कह रहा हूँ कि थोड़ा सा परिवर्तन किया गया है, तो उस परिवर्तन को हम जानेंगे, सोच समझेंगे कि उसमें पहले वाले पैटर्न में और आज वाले पैटर्न में थोड़ा सा परिवर्तन है, तो क्या परिवर्तन है, यानी प्रश्नों की संख्या कितनी कम हुई है, अगर वो कम हुई है तो उनमें क्या परिवर्तन किया गया है, ये सब हमें देखना है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप अधिक से अधिक विद्यार्थी शाम की कक्षा में जुड़ेंगे और इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी एग्ज़ाम से संबंधित कोई भी अपडेट होता है, जैसे छोटी से छोटी बात होती है, वो बात भी आप लोगों तक तुरंत शेयर की जा सके, तुरंत आप जान सके, क्योंकि अभी परीक्षा का समय है, कोरोना महामारी की लहर चल रही है और इस लहर में परीक्षा की तिथि कब निश्चित कर दी जाए ये भी हम नहीं कह सकते। अब जैसे जून के महीने में की जानी है, लेकिन अभी तक माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से कोई ऐसा नहीं आया है, लेकिन शीघ्र ही इसके संबंध में फैसला आ जाएगा कि आपकी परीक्षा कब होनी है। तो जब आपको परीक्षा का अर्थात प्रश्न पत्र का पैटर्न मालूम नहीं होगा तो आप उस पर उसकी तैयारी आप उस हिसाब से नहीं कर पाएंगे। तो निश्चित रूप से आज हम बात करेंगे परीक्षा का जो पैटर्न है, जिसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स में चेंज किया गया है, कौन-कौन से विषय में क्या-क्या परिवर्तन किया गया है, इसके संबंध में हम निश्चित ही बहुत जल्द ही आपको समझाया जाएगा। तो इसलिए आप अधिक से अधिक जुड़े, अधिक से अधिक आप सब्सक्राइब कर लें और इस चैनल को अधिक से अधिक आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि आपके दोस्त भी, आपके मित्र जो हैं वो भी इसमें जान सकें कि क्या-क्या परिवर्तन होने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा और आप जैसे अपनी जो प्रश्नोत्तर वीडियो तो चल ही रहे हैं, रिवीजन तो क्लासेज तो चल ही रही है, इसके साथ साथ जो अपडेशन है अर्थात जो नवीनतम जो संशोधन हुआ है उस संशोधन के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आप शाम की कक्षा में अवश्य ही शामिल होंगे और सभी विद्यार्थी अवश्य ही भाग लेंगे। आज बस पहले मैं आपको इतना सूचना देने के लिए ही आप आपके लिए ये वीडियो बनाया है ताकि आप सूचित रहें कि क्या क्या परिवर्तन किया गया है, हमें क्या देखना है। आज बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।